तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है। आज तक आपने इमली के बारे में सुना होगा, खट्टी मीठी इमली, जिसके बारे में सुन के मुंह में पानी आ जाता है। लेकिन इमली की जो गुठली है या फिर इमली के जो बीज हैं उनके फ़ायदे आपको शायद ही पता हों। तो आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे इमली के बीज खाने के फ़ायदों के बारे में और लास्ट में बात करेंगे कैसे खाने चाहिए। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों सबसे पहला इसका फ़ायदा है यौन शक्ति बढ़ाने के लिए या फिर मर्दों के लिए। जिन मर्दों में यौन शक्ति कम है, बहुत जल्दी स्खलन हो जाता है या फिर टेस्टोस्टेरोन लेवल कम है, उन मर्दों के लिए ये बहुत बढ़िया रामबाण औषधि कहा जाता है। तो इसलिए इसे खाना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद माना जाता है। आजकल बहुत ज़्यादा चर्चा में है, लेकिन बहुत पुराने समय में इसे इस्तेमाल भी किया जाता था। लेकिन कैसे इस्तेमाल किया जाता है ये मैं आपको बताऊंगा एंड में, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों दूसरा है ये आपके पाचन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इमली में वैसे भी विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, इसके अलावा और भी कई पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं। तो जो इसकी गुठली है वो आपके डाइजेशन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जिन्हें खाया पिया लगता नहीं है, पचता नहीं है, बॉडी को नहीं लगता, उनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आपकी इम्यूनिटी बहुत कम है, बहुत जल्दी बीमार हो जाते हैं, तो इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए भी इसका सेवन किया जा सकता है। तो इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए भी इसका सेवन किया जा सकता है। imli beej के चूर्ण को दांतों पे के लिए भी फ़ायदेमंद माना जाता है। अगर आपके दांत सफ़ेद नहीं है, दांतों में सड़न है या फिर कैविटीज़ वगैरह हैं, तो दांतों पे इसे रगड़ने से दांत साफ़ हो जाते हैं, मुंह से बदबू वगैरह आती है वो भी ठीक हो जाती है। तो दांतों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद औषधि इसे माना जाता है। अगर आपको दस्त वगैरह लग जाए, पेट खराब हो जाए, तो दस्त वगैरह दूर करने के लिए भी इमली के बीज बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद माने जाते हैं। अगर घाव हो जाए, घाव जल्दी भरे ना, तो कुछ विटामिन मिनरल की कमी से घाव जल्दी नहीं भरते, तो इसमें वो पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं जिनसे कि घाव जल्दी भरते हैं। दोस्तों इमली के बीज आपके जोड़ों के लिए भी फ़ायदेमंद माने जाते हैं। जिनके जोड़ दर्द करते हैं, जॉइंट पेन की तकलीफ़ है, उनके लिए भी ये फ़ायदेमंद माने जाते हैं। अगर आपको भूख नहीं लगती, भूख बढ़ाने के लिए भी इमली के बीज खाना फ़ायदेमंद माना जाता है। तो इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं इमली के बीज खाने के। तो अब हम बात करते हैं कि इमली के बीज का सेवन कैसे किया जाए, क्योंकि इमली के बीज बहुत सख्त होते हैं, इन्हें खाना बहुत मुश्किल है। तो पहले क्या करें, इमली के बीज थोड़े से आप एक कटोरी पानी में भिगो दें, तीन चार दिन भिगोए रहने दें। तीन चार दिन भिगोने के बाद ये फूल जाएंगे, इनका छिलका भी सॉफ्ट हो जाएगा। इनका छिलका उतार दें, बीच में से सफ़ेद से निकल आएंगे। उन्हें आप छाँव में सुखाएं, धूप में नहीं सुखाना, छाँव में सुखा दें। जब ये सूख जाएं तब ये इतने सख्त नहीं रहेंगे, सॉफ्ट रहेंगे।
अब इनका चूर्ण बना लीजिए और बीच में थोड़ी मिश्री मिला लीजिए। दोनों इमली के चूर्ण और मिश्री को मिला के जो चूर्ण बना है इसे आधा चम्मच सुबह लीजिए, आधा चम्मच शाम को लीजिए। ऐसे लेने से आपको अच्छे फ़ायदे देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों यह सारे फ़ायदे थे इमली के बीज खाने के। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you, thank you so much.